असलाम अलेकुम विवर्ज, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही जबरदस्ट चिकन करी की रेसेपी, जो बहुत ही जबरदस्ट बनती है, और बहुत ही उम्दा जायके वाली होती है, और मुनफरिद तरीके से बनाई जाती है, तो आएए शुरू करते हैं, बिसमिल्ला रह् मिर्च और एक टी स्पून नमक, साथ ही हम इसमें शामिल करेंगे, दस बारा अदत जुए लसन के, एक इंच का टुकड़ा अधरक का, और दो तीन हरी मिर्चे, इसको ब्लेंड करेंगे, ब्लेंडिंग जग में, इसमें एक कप पानी भी शामिल करेंगे, चिकन हमने लिया ह है आधा किलो, और ये ब्लेंड किया हुआ जो हमारा मसाला हमने बनाया है, इसमें से तीन चार टेबल स्पून हम चिकन में एड करेंगे, अची तरह लिक्स करेंगे, बिसमिल्लाह रह्मान रहीम, पैन हमने चुले पे रख दिया है, हाई फ्लेम पे, हम इसमें शामिल पॉना का कोकिंग ओयल, ओयल गरम हो जाए तो उसमें चिकन एड करेंगे, चिकन हमारा फ्राइ हो चुका है, जैसे ही ये ब्राउन डॉट्स आना शुरू हो जाए, इस तरह से ब्राउन होना शुरू हो जाए, तो हम इसको चुले से उतार लेंगे, दुब़रा से हम कडाई को चुले पे चड़ा लेंगे, और जिस आयल में हमने चिकन को फ्राइ किया था, वही हम च्छान के यूज करेंगे, बिसमिल्लह रह्मान रहेम जो चीजे हमने ब्लेंड करके पेस्ट बनाया था, वह हम इसमें शामिल करें जब तक कि इसमें से अधरक और लस्टन की खुश्बू आना शुरू हो जाए दो बड़ी इलाइची इसमें शामिल करेंगे अच्छी तरह बुनाई करेंगे बुनाई हो गई है अब हम इसमें चिकिन एट कर लेंगे चिकन हमारा पहले 50% कुक था अब मज़ीद हम इसमें अच्छी तरह से इसकी भुनाई करेंगे अच्छी तरह से चिकन की भुनाई कर लेने के बाद अब हम इसमें हाफ कप पानी एट करेंगे पानी एट करने के बाद हम लो फ्लेम पे रख देंगे और कवर करके आठ से 10 मिनट तक कुक कर लेंगे चिकन को पकाते हुए हमें 10 मिनट हो गए है अब हम देखते हैं अब हम इसमें फ्रेश क्रीम आधी प्याली एट कर लेंगे क्रीम पक चुकी है अब हम इसमें थोड़ी सी हरी मिर्चे शामिल कर लेंगे अब हम इसमें शामिल करेंगे धन्या पाउडर एक टी स्पून और जीरा पाउडर हाफ टी स्पून मिक्स करेंगे हमारी चिकन करी रेसेपी बिलकुल रेडी है अगर हम ग्रेवी रखना चाहें तो हम थोड़ा पानी एट करेंगे अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए विडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट्स कीजिए थैंक्स फर वाचिंग अल्हाफेज